कोलकता नायट एडरस का पहला मुकाबला रोयल चेलेंजर बैंगलोर के साथ चिन्ना स्वामी स्टेडियम पर खेला जाएगा और ये आईपिल 2020 का तीसरा मैच होगा इस वीडियो में हम आपको कोलकता नायट एडरस के दो तावर तोड और राउंडरों के बारे में बताने जा रहे हैं जो अपनी टीम कोलकता नायट एडरस को अपना पहला मैच जिताने में धुआधार भूमी का निवा सकते हैं और पेली जीद कॉलकता की जोली में डाल सकते हैं इन में से पहला नाम कॉलकता के तावर्टोड और राउंडर खिलाड़ी सुनिल नरेन का है सुनिल नरेन आम तोर पर अपनी धारदार गेंद बादी के लिए जाने जाते हैं लेकिन कुछ सालों से वो कोलकता नाइटरेस के लिए सलामी बल्लेबास के तोर पर मैदान पर उतरते हैं अगर सुनील नरेन के आईपेल करियर की बात करें तो नरेन ने अब तक 110 मुकाबले खेले हैं जिसमें उन्होंने 771 रन बनाए हैं वहीं अगर गैंजबाजी की बात करें तो नरेन ने अब तक 110 मुकाबलों में 122 विकेट अपने नाम किये हैं यही नहीं सुनील का इन पारियों के दोरान स्ट्राइक रेट 168 का रहा जो कि आईपेल इतियास का दूसरे नंबर का रिकोर्ड है यह खिलाडी कोलकता के लिए तुरूप का एका थाबित हो सकता है और अपनी टीम को पहला में जिताने में एहम योकदान दे सकता है अब बात कर लेते हैं आईपेल के तूफानी और राउंडर खिलाडी आंद्रे रसल की आईपेल के इतियास में शांदार बल्ले बाजी करके भी दिखाई है रसल इतने खतरनाक खिलाडी हैं की उन्होंने आईपेल के इतियास में कुल 66 मेच खेले हैं जिसमें उन्होंने ताबर तोड अंदास में 1400 रन बनाए हैं बहीं गेंद बाजी में 55 विकेट अपने नाम किये हैं आंद्रे रसल की खातक बल्ले बाजी का उनके स्ट्राइक रेट से ही पता चलता है रसल ने अब तक इन पारियों के दोरान लगबग 166 के स्ट्राइक रेट से रन बनाए हैं जिसकी वज़ा से वो रन बनाने की गती में सबसे आगे हैं ये खिलाड़ी किसी भी टीम के लिए खातक साबित हो सकता है और अपनी टीम कोलकता नायट एडर्स को जीत दिलाने में सबसे बड़ा योगदान दे सकता है आपके मताबिक क्या कोलकता नायट एडर्स आईपेल 2020 का अपना पहला मुकाबला चीतने में कामियाब हो पाईगी कमेंट करके अपनी राए जरूर दें ज्यादा खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे